हाय एवरीवन, मेरा नाम है ब्रजेश, मैं हूँ l1coaching का फाउंडर डायरेक्टर। NEET में सफलता निश्चित हमारी है गारंटी। ये इस पॉइंट को, इस बात को हल्के में नहीं लेना है। NEET में सफलता की गारंटी का मतलब है कि यदि आप हमारे बताए रास्ते पर चलते हैं, एक भी क्लास मिस नहीं करते हैं, स्टडी मटेरियल बनाते हैं, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम बनाते हैं, सारा टेस्ट देते हैं, सारा टेस्ट देते हैं, आप अपने डाउट को दूर करने के लिए मेरे से बात करते हैं, टीचर से इंटरेक्ट करते हैं, अपने इंडिविजुअल लेवल पे वीकनेसेस को शेयर करते हैं, तो यदि आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो पूरा फीस वापस कर देंगे आपको। पर ऐसा होता नहीं है हमारे यहाँ। इसका रीज़न है, आप कहें कि गारंटी कैसे दे रहे हैं। NEET वाले बच्चों का फिजिक्स ही कमज़ोर होता है और यहाँ पे पूरे इंडिया में सबसे स्ट्रॉन्ग फैकल्टी फिजिक्स की ही है हमारे यहाँ। 150 प्लस दिलाना हमारी गारंटी है। फिजिक्स में ही, फिजिक्स के कारण ही बच्चे डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं। किसी का 180 में से किसी का, अ, 50 नंबर आ रहा है, 30-40 नंबर आ रहा है, 80 नंबर आ रहा है। हमारी गारंटी है एक सौ प्ला-, एक सौ पचास प्लस, 150 प्लस नहीं आएगा फीस वापस, गारंटी है हमारी। लेकिन साथ में टर्म्स कंडीशन है, आपको वो काम करना होगा जो हम बताएंगे। <clears throat> ये हमने करके दिखाया है। वो बच्चे जिनका 300-400 नंबर था, कोटा रिटर्न, फलाने यहाँ से रिटर्न, ढमकाने यहाँ से रिटर्न, 300-400 नंबर जिनका था, उनके बीच में 350 इस टाइप का, 320, 380, 400 के आसपास में, उनको हमने 620 प्लस करवाया है, इस बार करवाया है। ये हमने करके दिखाया है, तब मैं ये आपको बता रहा हूं। आप कोटा से पढ़े हो, किसी ब्रांड, किसी बड़ी कोचिंग के नाम पे पढ़े हो, आप कहीं से भी पढ़े हो और आप अच्छे भी हैं, बच्चे भी अच्छे हैं, पता चलता है कि अचीवर्स बैच है, पता चलता है एक्सेल बैच है। बच्चे का पिछली बार 550 था, इस बार 555 हो गया, 560 हो गया। तीसरी साल तैयारी किया, फिर कोटा में ही रहकर 580 हो गया। यूट्यूब पे बहुत सारी रिपोर्टिंग कोटा की आ चुकी है। बच्चे चार-चार साल तैयारी कर रहे हैं, 555, 580, 560, 70, 75 इसी पे रुक जा रहे हैं। इसका मतलब बच्चे तो अच्छे हैं पर वो गलत जगह तैयारी कर रहे हैं, वो रैंकर बैच में नहीं जा रहे हैं, तब भी वो बैंकर बैच हैं।
भले ही नाम अचीवर्स बैच रख दीजिए, टीचर्स अच्छे नहीं हैं, तरीके, स्ट्रेटजी और मोटिवेशन नहीं दिया जा रहा है, तभी तो बच्चा चार पाँच साल तैयारी कर रहा है। हमने करके दिखाया है, जिस बच्चे का 500 प्लस हो के कोटा से आया उसको हमने 680 नंबर दिलवाया, जिस बच्चे का 580 था उसका 705 नंबर दिलवाया है। इस तरह का जनरल डेटा मेरे पास भर भर के अभी तक का रिकॉर्ड है। अब आप कहेंगे कि नहीं हुआ तो आपके यहाँ भी वैसे ही होगा तो पूरा पैसा वापस। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है। मेरे वीडियोस देखेंगे यूट्यूब पर तब भी आपको पता चल जाएगा। बनारस के ही कई कोचिंग के बच्चे जिनका 300-400 आता था नंबर, 2-3 साल तैयारी किए, उनको हमने हम इस बार सेलेक्ट करवाने जा रहे हैं। उनका नंबर आ रहा है 640, 45, 660 ऐसे आ रहा है। इस तरह के नंबर आ रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग कितना रिगरस ट्रेनिंग देते हैं। अब आप सोचेंगे कि ये होता कैसे है? इसका रीज़न है जो मेन टीचर्स होते हैं, जैसे मैं, जो क्लास लेते हैं वो डाउट बताते हैं और दूसरे के यहाँ डाउट पैनल होता है। डाउट पैनल में रटे पीटे टीचर्स बिना लॉजिक के बताते हैं, कई बार तो वो गलत बताते हैं, कई बार तो वो खुद कंफ्यूज होते हैं। उनसे भला आप क्या सीख पाएंगे? जो 550 वाला बच्चा है उस टीचर से वो खुद ही ज़्यादा जानता है, तो कहाँ से उसका साढ़े छः सौ आएगा? यही रीज़न है कि कोटा में भर भर के बच्चे फेलियर हो रहे, फेल हो रहे हैं और, और लाखों बच्चे फेल हो रहे हैं, सेलेक्ट नहीं हो पा रहे, चार चार पाँच पाँच साल तैयारी करते हुए। ये हालत बनारस में भी है, कई कोचिंग में बच्चे दो तीन साल चार साल तैयारी कर रहे हैं। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता क्योंकि हम खुद इन्वॉल्व होते हैं। दूसरे कोचिंग में जो 300-400 पा रहे हैं वो अगली बार भी 300-400 ही पा, पा रहे हैं, तीन तीन साल तक। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, इतना बड़ा चेंज आता है। आप सोचेंगे कि डेटा कहाँ से मिलेगा, आपको सरप्राइज होगा। इस बार हमने 30 बच्चों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और ये समझा कि बच्चों का मैथमेटिकल टूल के कारण फिजिक्स कमज़ोर होता है और वो इन्फ्लुएंस करता है केमिस्ट्री और बायो को भी, क्योंकि जब आपका फिजिक्स अच्छा नहीं होगा तो आप डिमोरलाइज रहेंगे, आप, आपकी ओवर थिंकिंग होगी, आपको लगने लगेगा कि आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है क्योंकि आपका नंबर बार बार 300, 400, 500 आ रहा है, तो आप, आपको लगने लगता है।
यदि फिजिक्स पे काम कर दिया जाए तो आपका फिर मोटिवेशन मिलता है बायो में भी और केमिस्ट्री में भी। हमने 30 बच्चों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके देखा है, उसमें 28 बच्चों का साढ़े छः सौ के करीब में नंबर आ रहा है। दो बच्चे बस स्लिप किए हैं, वो भी इसलिए क्योंकि हमारी बात नहीं माने, वो अंत तक हमारे प्रैक्टिस सेशन को वो अटेंड नहीं किए, वो अपना दिमाग लगा लिए, नहीं तो 30 में तीसों सिलेक्शन होता। तो आपका भी वेलकम है, आप आइए, उन बच्चों से मिलवाता हूं जिसकी बात मैं कर रहा हूं, जिस ग्रुप की। इंडियन हिस्ट्री में, पूरे भारत देश में ये पहला ऐसा एक्सपेरिमेंट है कि जिन बच्चों का 300, 400, 500 के करीब में नंबर था, उन बच्चों को हमने साढ़े छः सौ दिलवाया है। ट्रेनिंग दिलवाकर, प्रैक्टिस से डाउट क्लियर करके, वो भी मेन टीचर के द्वारा। तो आइए, आपका भी वेलकम है, जल्दी से आइए और लग जाइए, क्योंकि जितना ही लेट करेंगे उतना ही आपका चांस कम होगा। हालांकि हमारी तरफ से 100% गारंटी है, पर आपको वो करना होगा जो हम आपको बोल रहे हैं। रि-, रिकॉर्ड में रहेगा ये, और पैसा वापस कर देंगे यदि नहीं होगा तो। Okay, wish you all the best, thank you so much.